जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Neeraj और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Fin91। ये कोई भी क्लिक बेट नहीं है, पक्की बात, ये क्लिक बेट नहीं है। It's just that you don't know what you don't know. आपको नहीं पता कि आपको क्या नहीं पता और इसलिए सर ये आप लोग जो है कर नहीं पाते। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद एक आम व्यक्ति, एक एवरेज, एक मिडिल क्लास हिंदुस्तानी भी करोड़ों के कॉर्पस के साथ रिटायर होगा, ये मेरी गारंटी है। और अगर आपकी उम्र 18 से 25 साल के बीच में है, 18 से 30 साल के बीच में है, तो ये वीडियो आपके लिए अकेले ही आपका रिटायरमेंट कॉर्पस तैयार करवा सकती है। तो बस एक हम्बल रिक्वेस्ट है, पूरी वीडियो देखिएगा, बस एक हम्बल रिक्वेस्ट है, इससे पहले कोई भी जजमेंट ना बनाए, पूरी वीडियो देखें एंड तक, और उसके बाद जो भी आपका डाउट होगा इस वीडियो से रिलेटेड वो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिखें, उसका जवाब मैं आपको पक्का दूंगा, गारंटीड। चाहे मैं कमेंट बॉक्स में दे दूं या मुझे अलग से उसके लिए वीडियो बनानी पड़े, मैं पक्की बात आपके इस बात का जवाब देने वाला हूं, राइट। और एक और मुझ पे आप लोग थोड़ी सी कृपा करें, और वो ये है कि वीडियो को लाइक जरूर करें। वीडियो का लाइक टारगेट रखते हैं 2500 लाइक्स का। मैं आपको लास्ट में एक्सेल के थ्रू भी समझाऊंगा कि कैसे आप ये टारगेट अचीव कर सकते हैं और ये डुएबल है। मान के चलो कि सर सरकार की गारंटी है, इसके साथ सरकार की गारंटी है, राइट। कैसे गवर्नमेंट की गारंटी के साथ आप लोग सर अपना अच्छा कॉर्पस बना सकते हैं, आपको ये पता चलेगा इस वीडियो के अंदर। देखिए, हम बात करेंगे पीपीएफ के बारे में। पीपीएफ पे सर अभी जो करंट रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है वो 7.10 चल रहा है। आगे हो सकता है वो सर 6% भी हो जाए या फिर हो सकता है सर वो 8% भी हो जाए। हम सारे सिनेरियोज कंसिडर कर लेंगे, लेकिन अभी के लिए सर हम लोग 7.10 वाले सिनेरियो पे जो है टिक के आगे बढ़ने वाले हैं, राइट। तो बस 7.10% का आपको इंटरेस्ट मिलता है। पीपीएफ में सर आप लोग जो है 1.5 लाख रुपए डाल सकते हैं। इस पे एग्जेम्पशन होती है। अभी ये मत सोचिए कि सिर्फ यही है, अभी एक्सेल में बिल्कुल डिटेल में आने वाला है कि कैसे सर आपका पैसा बनेगा, लेकिन आपको एक बेसिक इंफॉर्मेशन दे रहा हूं। इसमें सर आप लोग जो है 1.5 लाख रुपए डाल सकते हैं साल के। आपको सर इनकम टैक्स में एटीसी सेक्शन में इसकी डिडक्शन मिलती है और साथ साथ में इसमें जो इनकम होती है वो कंप्लीटली टैक्स फ्री होती है, कंप्लीटली, यानी आपको जितना भी पैसा मिलेगा सर वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट टैक्स फ्री होगा। ऑलमोस्ट क्या 100% वो जो है टैक्स फ्री होगा। चलिए अब मैं आपको ले चलता हूं एक्सेल शीट पे और एक्सेल शीट पे आपको दिखाता हूं कि पीपीएफ से सर आप लोग कैसे 100 रुपीज पर मंथ से शुरुआत करते हुए 1 करोड़ रुपए तक पहुंच सकते हैं। अगर आप मेरी बातों को ढंग से सुने और अपनी फैमिली को भी समझाएं तो डेफिनेटली सर आप लोग लगभग 5.5 करोड़ रुपए तक पीपीएफ से जो है बना सकते हैं। 5.5 करोड़, आपने बिल्कुल सही सुना हो, मैं फिर बोल रहा हूं, ये कोई क्लिक बेट नहीं है। आपको अभी सारी चीजें जो है मैं कंप्यूट करके खुद से दिखाने वाला हूं, राइट। वीडियो लाइक करिए नहीं करिए जल्दी बता दो, क्योंकि अब सर एक्सेल शुरू होने वाला है, ओके। और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया भाई सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को हिट करो। और आगे एक्सेल की शीट में जाने से पहले एक और बात आपको बताना चाहूंगा। देखिए पीपीएफ आपका एक ऑप्शन है इन्वेस्ट करने का। आप पीपीएफ के अलावा Mutual Fund में इन्वेस्ट कर सकते हैं, डायरेक्ट स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, और दोनों में इन्वेस्ट करना जरूरी है। आज हम पीपीएफ की बात करें, लेकिन आने वाले समय में सर हम लोग Mutual Fund और डायरेक्ट स्टॉक्स की बात करेंगे कि उनमें कितना पैसा जो है वो बन सकता है। और अगर आप लोग Mutual Fund और Stock Market में इन्वेस्ट करना चाहते हैं सीख कर, तो हम लोग सर अपने बहुत कम दामों पर कुछ कोर्सेज लॉन्च करते रहते हैं Stock Market से रिलेटेड, जिसके लिंक सर आपको नीचे description, comment box, I button हर जगह पर मिल जाएगा। उनको जरूर चेकआउट कीजिए। जितने में आप एक इन्वेस्टिंग की किताब खरीदते हैं ना, उतने में सर हमारा आपका एक कोर्स आ जाएगा, जिसके अंदर सर आपको वीडियोस नहीं लाइव सेशन भी मिलेंगे, वीडियो भी मिलेंगे, लाइव सेशन भी मिलेंगे, आपको डिस्कशन, कम्युनिटी सब कुछ मिलेगा उस किताब के दाम पर, राइट गाइस। तो ये हो गई सर मेरी एक और रिक्वेस्ट आप लोगों से। अब डायरेक्टली चलते हैं एक्सेल पे और देखते हैं सर कैसे पीपीएफ से सरकार की गारंटी के साथ हम सौ रुपए से एक करोड़ रुपए बना सकते हैं और अगर पूरी फैमिली को ढंग से जोड़ लें तो हम लोग साढ़े पांच करोड़ रुपए तक पीपीएफ से बना सकते हैं। चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। चलिए अब शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि पीपीएफ से आप मैक्सिमम फायदा एक्चुअल रियल लाइफ में कैसे उठा सकते हो और कितना ज़्यादा आसान है और गवर्नमेंट की गारंटी के साथ आता है, जैसा मैंने आपको पहले बताया था। अब ज़रा ध्यान से देखिए कि कैसे काम करने वाला है। सो मान लेते हैं सर यहाँ पे हैं आप लोग और आपकी एज पहले मैं 18 साल से लेके चलता हूँ, अभी भी 18 साल के हैं, 18वें साल में आप अभी आए हैं, मुबारक हो, आप लोग 18 साल के हो गए हो। और आपने बोला कि सर मैं जो है ना मंथ के 100 रुपये दे सकता हूँ। मैंने आपसे 100 रुपये की बात कही थी, मैंने बोला था कि मैं कोई क्लिक बेट नहीं कर रहा। आप 18 साल से 25वें साल तक मंथ के 100 रुपये देंगे। मंथ के 100 रुपये मतलब साल के 1200 रुपये। आई होप इसमें किसी कोई डाउट नहीं है। मैंने साल के 1200 रुपये जोड़ना शुरू किया, ऐसा मैंने 7 साल तक किया। 7 साल तक मैंने जोड़, जोड़े 1200 रुपये और मेरे पास 10,417 जो है रुपये इकट्ठे हो गए। फिर उसके बाद 25वें साल में आके मैं 25 ईयर्स का हो चुका हूँ और अब मेरी जॉब लग चुकी है 6 लाख रुपये साल की। 25वें साल में मैं एज्यूम कर रहा हूँ, यानी कि 18 से 25 तक आपने खूब पढ़ाई करी, खूब मेहनत करी, आपकी जॉब जो है वो लग चुकी है 6 लाख रुपए साल की। और मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि अब आप 1.5 लाख रुपए जो है इन्वेस्ट करना शुरू कर देंगे पीपीएफ के अंदर। और ये 1.5 लाख आपने 8 साल तक जोड़े। टोटल 7 और 8 की अगर मैं बात करता हूँ तो टोटल मिला के आपके 15 साल का पीपीएफ हो सकता है। आपने सब 15 साल तक ये पैसे जोड़ लिए और आपके पास जो है इतना कॉर्पस बन के आ चुका है पंद्रह लाख बासठ हज़ार पाँच सौ छप्पन का। यानी कि जब आप लगभग 33 साल के होंगे, मैंने 18 प्लस 15 किया, तो जब आप 33 साल के हुए तो आपके पास पंद्रह लाख बासठ हज़ार पाँच सौ छप्पन रुपए का कॉर्पस जो है वो बन के आ चुका है। अब आपकी एज है 33 साल की, राइट। आपकी एज कितनी है? 33 साल की। अब आपके पास 27 साल और बचे हैं 60 साल में पहुंचने के लिए। इस 27 साल तक आप लोग इस पंद्रह लाख बासठ हज़ार पाँच सौ छप्पन को हाथ नहीं लगाएंगे। और आपको पता है ये पंद्रह लाख बासठ हज़ार पाँच सौ छप्पन जो आपने 15 साल में जोड़े हैं, ये आपके कितने रुपए बन जाएंगे? ये आपके बन जाएंगे अब ninety nine lakh fifty seven thousand five hundred and twenty rupees. लगभग 1 करोड़ हो चुका है, ध्यान से देखिए इसको। और आपके जेब में से पैसे कितने गए हैं? सिर्फ बारह लाख आठ हज़ार चार सौ रुपये। ये बारह लाख आठ हज़ार चार सौ कैसे आया बेटा? ध्यान से सुनिएगा। एक तो बारह सौ रुपये आपने जोड़े 7 साल के लिए, हाँ जी, एक तो आपने बारह सौ रुपये जोड़े कितने साल के लिए? 7 साल के लिए आपने बारह सौ रुपये जोड़े, और फिर आपने 1.5 लाख रुपए जोड़े 8 साल के लिए। टोटल आ गया जी आपका बारह लाख आठ हज़ार चार सौ। ओके, अब जरा ध्यान से देखिए। अब आप में से कोई कहता है सर मैं 100 रुपये महीने से ज़्यादा जोड़ सकता हूँ, आप बोलते हो 500 रुपये महीना जोड़ सकता हूँ। मैंने बोला ठीक है जी, आप 500 रुपये महीना जोड़ो, सारी कैलकुलेशन होकर देखिए आपके पास कितने आ जाएगी, 98 लाख। यहाँ पे मुझसे कुछ गड़बड़ हुई है, 500 रुपये महीना मतलब 6000 रुपये साल के हो गए। अगर 6000 रुपये आप साल के जोड़ते हैं तो भी आपके पास जो है एक करोड़ चार लाख सत्रह हज़ार एक सौ साठ रुपये जो है वो आ जाते हैं। याद रखिए बस कि आप समझदार थे और आपने समझदारी दिखाते हुए, मेरी बात मानते हुए आपने 18 साल से जो है इन्वेस्टिंग शुरू कर दी थी। अब 2 मिनट के लिए आ जाते हैं कि सर मेरे पास 25 साल की, मैं 25 साल से इन्वेस्टिंग शुरू करूंगा, 25 साल की उम्र से। तो आप 25 साल की उम्र से इन्वेस्टिंग शुरू कीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। 25 साल की उम्र से आपने इन्वेस्टिंग शुरू करी, फॉर एग्जाम्पल आप कहते हो सर 25 साल की उम्र से मैं 50,000 रुपये महीना डाल सकता हूँ।
पहले पाँच साल में पचास हज़ार महीना डाल सकता हूँ, मेरी जॉब अभी भी लगी है, मैं पचास हज़ार महीना डाल सकता हूँ। आपने पचास हज़ार महीना जो है वो डालना शुरू किया और आपने ये किया सर पाँच साल के लिए। उसके बाद आपके पास जो है पाँच साल में two lakh eighty eight thousand one hundred and eleven rupees जो है इकट्ठे हो गए। इसके बाद आप लोगों ने क्या किया, इसके बाद आपने अपना कॉन्ट्रीब्यूशन इंक्रीज कर दिया। आपने बोला सर मैं डेढ़ लाख रुपए अब डाल सकता हूँ साल के। आपने पहले पचास हज़ार रुपये साल डाला, अब आप डेढ़ लाख रुपए साल जो डालना शुरू कर रहे हैं। याद रखिएगा पहले पाँच साल आपने fifty thousand rupees per month डाला, fifty thousand rupees per year है ये, पर ईयर डाला। उसके बाद अगले दस साल आपने one lakh fifty thousand rupees per year contribute किया। जब आप इन दोनों को ऐड कर देंगे तो आपके पास जो है कॉर्पस पंद्रह साल बाद लगभग छब्बीस लाख रुपए का बन चुका होगा। ओके, छब्बीस लाख रुपए का बन चुका होगा, आपकी एज जो है फोर्टी ईयर्स की हो चुकी होगी। अब जरा ध्यान से देखिएगा मैं क्या बोल रहा हूँ, यहाँ पे डिफरेंस देखिएगा, यहाँ पे आपकी एज थर्टी थ्री थी, यहाँ पे आपकी एज फोर्टी हो चुकी है। आपके पास बीस साल बचे हैं साठ साल तक जाने के लिए, आप उसे इन्वेस्ट कर देंगे, आप उसे वहीं पे पीपीएफ में इन्वेस्टेड रखेंगे, यहाँ पे आपको सेवन पॉइंट वन परसेंट का रिटर्न जो है मिलता रहेगा, जो कि गवर्नमेंट गारंटी करती है अभी की डेट में। और ये आगे क्या हो सकता है इस पर भी चर्चा कर लेंगे एक बार। आपके पास देखिए कॉर्पस कितना इकट्ठा हो गया, एक करोड़ चार लाख पैंसठ हज़ार दो सौ उनतीस रुपये के आसपास, दो सौ उनतालीस रुपये के आसपास आपके पास जो है कॉर्पस इकट्ठा हो गया। यहाँ पे आपका आउटफ्लो है सत्रह लाख पचास हज़ार का, यहाँ पे आपका आउटफ्लो ज़्यादा है थोड़ा सा, और आपके पास लगभग लगभग मैं बोलूँगा कि सेम कॉर्पस जो है वो बन के आ रहा है। आउटफ्लो पे ध्यान दीजिए और उसके बाद जो है आप लोग कॉर्पस पे ध्यान दीजिए कि भाई लगभग लगभग आपका जो है सेम कॉर्पस बन के यहाँ पे आ रहा है, राइट। अच्छा, ये हुआ कैसे? ये जो आपने यहाँ पे सर लीड ली थी ना छः हज़ार रुपये आपने जो डिपॉजिट करने शुरू कर दिए थे, ये आपने बहुत समझदारी वाला काम किया था। उसके बाद आपने जो है डेढ़ लाख रुपए कंट्रीब्यूट करना शुरू कर दिया। यहाँ पे आपने शुरुआत पचास हज़ार से करी, फिर आपने डेढ़ लाख कर दिया दस साल के लिए। Okay guys, so this is one calculation. यहाँ पे भी आप देखिए कि आपका इंडिविजुअल मैंने कैसे करके आपको दिखाया। इंक्रीजिंग पीपीएफ की बात करता हूँ। इंक्रीजिंग पीपीएफ में आप मान के चलिए कि भाई आप पच्चीस साल के हुए और आपने डिसाइड कर लिया कि मैं अब हर साल जो है पचास हज़ार रुपये डिपॉजिट करूंगा और हर साल उस कॉन्ट्रीब्यूशन को दस परसेंट से बढ़ा दूंगा, क्योंकि मेरी इनकम भी तो बढ़ेगी ना। आप कहीं भी कहीं बिजनेस में जाएं, सैलरी में जाएं, कहीं भी जाएं, आपकी इनकम पर ईयर बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी? बिल्कुल बढ़ेगी। आपने यहाँ पचास हज़ार रुपये डाला और हर साल आप इस कंट्रीब्यूशन को दस परसेंट से बढ़ाते चले गए। पहले साल आपका पचास हज़ार था, अगले साल आपका कंट्रीब्यूशन जो है पचपन हज़ार है। पचपन हज़ार कैसे आया? पचपन हज़ार ऐसे आया मित्रों, पचपन हज़ार लाने के लिए आपने पचास हज़ार तो कंट्रीब्यूट कराई और उसमें दस परसेंट और बढ़ा दिया, यानी पाँच हज़ार और बढ़ा दिए, पचपन हज़ार। फिर पचपन हज़ार का आपने दस परसेंट और बढ़ा के अगले साल कंट्रीब्यूट किया, फिर साठ हज़ार पाँच सौ पे दस परसेंट और बढ़ा के आपने अगले साल कंट्रीब्यूट किया। इस तरह से आप लोग कंट्रीब्यूट करते रहे। बारहवें साल में जाके आपका कंट्रीब्यूशन डेढ़ लाख तक मैंने रिस्ट्रिक्ट कर दिया, क्योंकि डेढ़ लाख से ऊपर हम लोग जो है पैसा डाल नहीं सकते। अगर आप इस तरह से पीपीएफ को चलाएंगे, यानी कि आप एक इंक्रीजिंग कॉन्ट्रीब्यूशन लेते चलेंगे, तो भी आपके पास पंद्रह साल बाद जो है आपके टोटल, आपको पंद्रह साल बाद नहीं, आपके टोटल सिक्सटीएथ ईयर में, ये सिक्सटीएथ ईयर की कैलकुलेशन है, आपके पास जो कैलकुलेशन आएगी सिक्सटीएथ ईयर में वो आएगी एक करोड़ तीन लाख अट्ठाईस हज़ार आठ सौ पचहत्तर की। और बाई चांस अगर आप ये देखना चाहते हैं कि आपका टोटल आउटफ्लो कितना रहा, तो आपका आउटफ्लो रहा लगभग सोलह लाख के आसपास का, और आपका टोटल जो है कॉर्पस कितना बना एक करोड़ तीन लाख का। अब आप ये देखिए कि अगर आप फैमिली के साथ ये काम करते हैं, इंक्रीजिंग पीपीएफ फैमिली अगर मैं आपको बना के दिखाऊं तो ज़रा मैंने यहाँ पे कुछ कैलकुलेशंस करी हैं। आपकी एज पच्चीस साल एज्यूम करी है, आपकी स्पाउस की एज भी पच्चीस साल एज्यूम करी है। आप दोनों fifty fifty thousand rupees first year में डालते हैं और उसके बाद आप जो है क्या कर देते हैं, इसको इंक्रीज करना शुरू कर देते हैं पाँच हज़ार रुपये, सॉरी दस परसेंट पर ईयर से, तो वही कैलकुलेशन देखिए एक करोड़ तीन लाख आपके जुड़ जाएंगे, एक करोड़ तीन लाख जो है वो स्पाउस के जुड़ जाएंगे। और अगर आप किड के नाम पे भी अपने, अपने बच्चों के नाम पे भी आप पीपीएफ खोल लेते हैं तो मैं मान रहा हूँ कि आपका पहला बेबी जो है वो थी तीस साल की एज में हुआ, थर्टी इयर्स की एज में हुआ। जब थर्टी इयर्स की एज में हुआ तो आपने उसके नाम के भी पचास हज़ार प्लस उसको टेन परसेंट से इंक्रीज करना शुरू कर दिया। ये इन्वेस्टमेंट जो है आपने कितने साल के लिए करी, पंद्रह साल के लिए। अब आप हो गए थे फोर्टी फाइव ईयर्स के लिए और फोर्टी फाइव ईयर्स के बाद सर आप इसे पंद्रह साल आप इसे और पड़ा रहने देंगे तो आपकी सर जो टोटल वैल्यू निकल के आ जाएगी वो निकल के आ जाएगी सेवेंटी थ्री लाख। और ऐसे ही दूसरा बेबी जो है आपका बत्तीस साल की एज में हुआ, बहुत लेट में मान के चल रहा हूँ, और यहाँ पे सर आ जाएगी sixty three lakh ninety thousand three hundred and eighty one rupees. तो अगर आप इन सब का टोटल कर देते हैं, आप इस कॉर्पस को देखिए कितना बना पाए, थ्री पॉइंट फोर थ्री लाख के आसपास आपने जो है three point four three crore, sorry three point four three crore यानी तीन करोड़ तैंतालीस लाख के आसपास आपने जो है अमाउंट इकट्ठा कर लिया। ओके, देन अब बात करते हैं सर पीपीएफ फैमिली पे, और ज़रा ज़रा गौर फरमाएं, अगर आपकी स्पाउस की और आपकी पहले से ही पच्चीसवें साल में आपकी सैलरी बहुत अच्छी है और आप सीधा डेढ़ डेढ़ लाख रुपए कंट्रीब्यूट कर सकते हैं दोनों मिलके, तो आपने डेढ़ लाख कंट्रीब्यूट किया पंद्रह साल के लिए, पंद्रह साल के बाद ये वैल्यू आ गई, बीस साल के लिए आपने उसे पड़ा रहने दिया। और क्यों आपने पड़ा रहने दिया, और ज़रा ध्यान से देखिए, पच्चीस साल के थे आप, पच्चीस साल के बाद पंद्रह साल आपने कंट्रीब्यूट किया, चालीस साल के हो गए, आप साठ साल के कब होंगे, बीस साल बाद। बीस साल आपने इस पैसे को as it is PPF account में पड़ा रहने दिया, वो अमाउंट बन जाएगा one crore one crore forty nine lakh. Same आपकी स्पाउस ने किया वन करोड़ फोर्टी नाइन लाख। अब जो आपका पहला किड है, यहाँ मैंने अज्यूम किया कि आपका पहला किड सत्ताईस साल की एज में हुआ है, क्योंकि आपकी सैलरी ज़्यादा थी, आप आराम से फैमिली प्लान कर सकते थे। आपका पहला किड सत्ताईस साल की एज में हुआ है, आपने उस किड के नाम के भी जो है डेढ़ लाख रुपए डिपॉजिट करना शुरू कर दिए। अभी यहाँ पे कुछ लोग बोलेंगे सर हम लोग किड के नाम पे डिपॉजिट नहीं कर सकते हैं, ये सारी बातें आपके मन में आएंगी, लेकिन मैं आपको बता दूं इसका भी सर एक हैक है, आप लोग थोड़ा सा इंटरनेट पर रिसर्च कीजिए, आपको फॉर श्योर मिल जाएगा, राइट। आप दो बच्चों के नाम पे आराम से पीपीएफ अकाउंट खोल के उसमें पैसा डिपॉजिट करा सकते हैं, इसकी भी एक ट्रिक है। आइए देन यहाँ पे आ गया डेढ़ लाख, डेढ़ लाख ये हो गया सर पंद्रह, पंद्रह, पंद्रह साल आपने सर यहाँ पे जोड़े पैसे, आपके पास थर्टी सेवन इकट्ठे हो गए। लेकिन अब आपके पास इसे बचाने के लिए, इसे और बढ़ाने के लिए सिर्फ सत्रह साल है। क्यों? क्योंकि आप सत्ताईस साल के थे, सत्ताईस प्लस पंद्रह आपके पास कितना आ गया, सत्ताईस प्लस पंद्रह आपके पास हो गया बत्तीस साल, बत्तीस तैंतीस साल के आसपास मैंने लगा लिया, तैंतीस साल मान के चलिए आप लोग, या इसको अठारह कर दीजिए, अठारह कर दीजिए, क्योंकि आप बत्तीस साल के, बयालीस साल के हो गए, बयालीस के बाद सर आपको चाहिए कितना, अठारह साल का गैप साठ में, तो आपका एक करोड़ तीस लाख यहाँ पे जुड़ सकता है। और ऐसे ही नेक्स्ट किड जो है आपका ट्वेंटी नाइन एज में हुआ, ट्वेंटी नाइन प्लस मैंने फिफ्टीन कर दिया यानी कि फोर्टी फोर, फोर्टी फोर के बाद आपके पास सोलह साल बचे थे, सोलह साल तक सर ये जब कॉन्ट्रीब्यूशन पड़ा रहेगा तो हो जाएगा एक करोड़ तेरह लाख। और कुल मिला के आपने सिर्फ पीपीएफ पीपीएफ से पाँच करोड़ तैंतालीस लाख इक्यानवे हज़ार रुपये जो है वो जोड़ लिए हैं। Just think over it guys, it is possible. बहुत ज़्यादा आसान है। लोग बात करते क्यों नहीं है? They don't know what they don't know, they don't know the power of compounding, they don't know the power of the tax free income they are going to receive from PPF. ये सेवन पॉइंट वन जीरो, सेवन पॉइंट वन जीरो नहीं है साहब, ये सेवन पॉइंट वन जीरो जो है लगभग आठ नौ दस परसेंट के आसपास पहुंच जाता है depending upon your tax bracket, right. तो इसको हल्के में मत लीजिए। और आप ये देखिए सर पीपीएफ पीपीएफ से हमने पाँच करोड़ तैंतालीस लाख इक्यानवे हज़ार बना सकते हैं। जब आप उसको फुल थ्रॉटल पे पूरा मैक्स मैक्स आउट कर दें तो इतना कॉर्पस जो है पीपीएफ से इकट्ठा हो सकता है।
Just think over it, क्या काम की चीज़ है। और इसके बाद मैं ये नहीं कह रहा कि आप अपनी इन्वेस्टमेंट इतनी रिस्ट्रिक्टेड रखिए, आप अपनी इन्वेस्टमेंट पीपीएफ में इतनी रिस्ट्रिक्टेड रखिए और जो बाकी पैसा आ रहा है सर आप उसको आगे इक्विटी में, Mutual Fund में, इंडेक्स फंड में, डायरेक्ट स्टॉक्स में, गोल्ड में और बहुत जगह जहाँ पे आपको समझ आता हो, जहाँ पे आपको रिस्क ना लगता हो, वहाँ पे आप जाके इन्वेस्ट कर सकते हैं, राइट। I hope guys आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई। पसंद आई तो सर वीडियो को एक बार फिर से रिक्वेस्ट करूंगा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और साथ में जुड़े रहें सर हमारे साथ Fin91 पे। आपको ऐसी ही और अमेजिंग जानकारी मिलती रहेगी जिससे आपके दिमाग के ढक्कन खुलते रहेंगे और आप सर अपनी वेल्थ क्रिएट करते रहेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको लिंक दे रखे हैं अपने Mutual Fund क्लब का, हमारी Stock Market की और कोर्सेज का, ज़रूर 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 उनको देखें और हमारे साथ बने रहें। Okay and yes, Demat account खुलवाना चाहते हो तो सर उसके लिए मैंने आप स्टॉक्स का आपको लिंक दे रखा है, ज़रूर डीमैट अकाउंट खुलवाएं और एंजॉय करें अपनी इन्वेस्टिंग के इस पूरे प्रोसेस को। Thank you very much, stay connected, stay ahead, जय हिंद। और हाँ, सीखते रहें क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद। All the very best, God bless you. Investing करते रहें, वेल्थ क्रिएट करते रहें।